Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम बनाने जा रहे हैं masala Chawla. फ्रेंड्स, इसे आप नाश्ते में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, चाहे सुबह का नाश्ता हो या शाम का नाश्ता, चाय के साथ आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत tasty बनते हैं और बनने में भी आसान है। इसे बनाने के लिए मैंने चावले लिए हैं, लगभग आधा किलो चावले लिए थे। उसे मैंने आठ से नौ घंटे के लिए इस तरह से भीगने के लिए रख दिए थे, तो अच्छे से फूल चुके हैं। इस तरह से टूट भी रहे हैं, तो आप भी अच्छे से इसे भिगो के ही बनाएं। अब मैंने गैस पे एक पैन रखा है। पैन के अंदर दो से तीन छोटे चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल हमें ज़्यादा नहीं डालना है। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद आधा छोटा चम्मच जीरा डाला है और आधा छोटा चम्मच राई डाली है। अच्छे से चटक जाने के बाद एक तेज़पत्ता डाला है मैंने इसके अंदर। फिर इसे अच्छे से चटक जाने के बाद दो लौंग और दो काली मिर्च डाली है। लहसुन का पेस्ट डाला है। लहसुन का पेस्ट अच्छे से गोल्डन होने तक मैंने इसे पकाया है। फिर मैंने बारीक कटी हरी मिर्च डाली है। लगभग तीन से चार मैंने हरी मिर्च ली थी और दो प्याज डाले हैं बारीक काट के। अच्छे से मैंने सभी को लो फ्लेम पे एक से डेढ़ मिनट तक पका लिया है। फिर डाली है मैंने इसमें कसूरी मेथी। आधा मिनट फिर से मैंने अच्छे से पका लिया है। फिर जो चावलें हमने भिगोए थे उन्हें अच्छे से साफ़ धो लिया है मैंने साफ़ पानी से। धोने के बाद मैंने पैन के अंदर सारे चावले डाल दिए हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको चावले थोड़े कच्चे लगे या आपको ऐसा लगे कि अच्छे से भीगे नहीं है तो आप कुकर के अंदर एक से दो सीटी लेके फिर आप मसाले के अंदर डालें, तब अच्छे बनेंगे। पर मेरे तो चावले अच्छे से भीग गए थे, मैंने अच्छे से इसे भिगोया था। चावलों को अच्छे से दो मिनट भून लिया था ऑयल के अंदर। फिर मैंने इसके अंदर डाला है मसाला। तो आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर और दो छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है। और फिर मैंने आधा छोटा चम्मच नमक डाला है। मसाले आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रखें। फिर अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है ताकि जो मसाले का टेस्ट है चावले के अंदर परफेक्ट आ सके। अच्छे से दो मिनट मैंने इस मसाले के साथ अच्छे से चावलों को पकाने के बाद मैंने इसके अंदर आधा ग्लास डाला है पानी। फ्रेंड्स, मैंने इसमें गुनगुना पानी डाला है, तो आपको भी गुनगुना पानी ही डालना है, ठंडा पानी नहीं डालिएगा। तो अच्छे से पानी डाल के फिर से मैंने दो मिनट मीडियम फ्लेम पे पका लिया है। तो फ्रेंड्स, एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फिर मैंने इसमें डाला है आमचूर पाउडर आधा छोटा चम्मच, मैगी मसाला थोड़ा सा डाला है, आपके पास हो तो डालें वरना स्किप करें। फिर मैंने इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाला है और थोड़ा सा मैंने इसमें काला नमक डाला है। अच्छे से फिर से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। काले नमक से masala Chawla की खुशबू और टेस्ट दोनों ही बढ़ जाते हैं। फिर थोड़ा सा मैंने डाला है चाट मसाला। अच्छे से मैंने इसे डालने के बाद थोड़ा सा सॉस डाला है। फिर से मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो इसी तरह से मैंने इसे बनाया है। फ्रेंड्स, एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है। फिर मैंने अच्छे से इसे ठंडा होने के बाद सर्व किया है। तो अगर आपके घर पे कोई गेस्ट आने वाले हो तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मैंने बारीक कटी प्याज और ऊपर से डाला है थोड़ा सा नींबू। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आपके घर पे गेस्ट आ रहे हैं तो ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। वो आप।
वाह वाह करते नहीं रुकेंगे। तो आप ही आनंद लीजिएगा, उन्हें भी आनंद दिलाइएगा। Thank you so much friend.